तो चलो बच्चो, आज बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल का जवाब तुम सबको देना है, ठीक है? अधिये है प्राची कुमारी और इधार है अभे कुमार, दो बच्चे पर रहे हैं, तो चलो, अब तुम लोगों के लिए सवाल है, ठीक से सुनना, ठीक है? सवाल यह है कि एक टोकरी है, क्या है, बोलो, एक टोकरी है, और उस टोकरी, वो टोकरी पुरा खाली है, टोकरी लाओ, टोकरी रखो टेबल पे, हाँ, टोकरी टेबल पे रखो जल दी से, हाँ, चलो, अब ये टोकरी क्या है, देखो, टोकरी पुरा खाली है, देखाओ, खाली है टोकरी पु रहे ल है क्रें समाल फिर से सुनो इस टोकरी में कम से कम कितना पि्स आंब रखेंगे क्या क्या टोकरी खाली नहीं रहेगा गौ तो चलो इसका जवाब दो एक टोकरी प्र चाहिक खाली रहे हैं mm what तो मेरा सवाल का जवाब क्या हुआ कितना आम रखने पर टुकरी खाली नहीं रहेगा कैसे क्योंकि टुकरी पुड़ा खाली है उसमें एक आम रखेंगे तो टुकरी खाली कैसे होगा लेकिन उसे एक आम तो रखा हुआ है ना हाँ बिलकुल सही जवाब है तो वही सब रिजिनिंग है जैसे मान लो कि यह टुकरी है आप सब सोचेंगे कि कितना रखेंगे नहीं रखेंगे कैसे पता चलेगा तो देखेए काब माले आम निकालो इससे तो पुड़ा खाली हो गया अब हम मारा सवाल यहां था कि टुकरी म मैं कम से कम कितना पीस अरा में रखेंगे टो क्री खाली नहीं रहेगा तो कम स्कम एक maturity मैं रहा ठीक है तो चलो उसी तरह और नेक्स फी और एक जांपल दे सकते हैं चली ज़िए फिर अब देखेंगे आपके सामने में यह बेंच क्या अभी बैंक क्या अभी नगें गाली है तो अब बता hij गितना bud quiere रखें कि बेंच खाली ना रहे दो बुक रख दिया मतलब काने मतलब क्या हुआ कम से कम एक बुक अगर रख देंगे तो यही बात हुआ तो सवाल ऐसे आदमी का दिमाग में क्या रहा था कि कैसे जानेंगे इतना बड़ा टोकरी में कितना आम रखेंगे गिनना परेगा यह को है न और निस्चीद भी नहीं है कोई ठोड़ा अभी शळाएगा कोई कम एटा देता लेकिन कि यहाँ सवाल यह था कि कम से कम कितना रखें को खाली नहीं रहे तो ये विडियो तो खाली नहीं है ठीक है तो यह वीडियो कैसा यह सवाल कैसा लगा तुम दोगे अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो सब कोई क्या करेंगे अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत